सवे भवन्तु सुखिनः। भाग चार। कैसी यह देर लगाई है दुर्गे। जो गुरु उपदेश के अनुरूप हो ग्रहण करें। मोह आदि जाल में जकड़े पड़े हैं। विषय विकार रूपी अदृश्य धागों से बुना हुआ। मोह माया रूपी अदृश्य जाल बिछा हुआ है। जैसे कि पक्षियों को शिकारी के द्वारा बिछाए गए जाल का ज्ञान नहीं होता है, और वह शिकारी द्वारा बिछाए गए जाल पर पड़े हुए दानों को पाने की लालसा में उस जाल में जकड़ जाता है। तो पक्षी तो अज्ञान के कारण उस जाल में फंसता है। आज इस संसार में ज्ञानी और अज्ञानी अधिकतर सभी लोग माया के जाल में फंसे हुए हैं। कोई विरला ही माया द्वारा बिछाए गए जाल से मुक्त हो पाता है। जैसा कि गीता में लिखा है कि कोई हजारों में से एक यानी कि हजारों अज्ञानियों में से कोई एक जिज्ञासावश ज्ञान ग्रहण करता है, और ऐसे हजार ज्ञानवानों में से कोई एक ज्ञानवान इस माया के जाल को तोड़ पाने में सफल हो पाता है। तो अज्ञानी की तो क्या कहें, जिसे पता ही नहीं कि माया द्वारा जाल बिछाया गया है, वह तो जाल में फंसा हुआ ही है। लेकिन घोर आश्चर्य तो यह है कि ज्ञानी भी माया द्वारा बिछाए गए जाल में जानबूझकर फंस जाता है। मनुष्य को मोह होता है लोकेशना, वित्तेषणा, पुत्रेषणा से, यानी कि इस लोक में विद्यमान पदार्थों की कामना, सत्ता, शक्ति, संपत्ति, सम्मान की कामना रूपी जो जाल बिछा हुआ है उसमें फंस जाता है। और यह ज्ञान होते हुए भी कि हम में से कोई भी इस संसार से कोई भी दृश्यमान पदार्थ शक्ल नहीं ले जा सकता है, सब कुछ यही छोड़कर जाना है। और ज्ञानी भी इस ज्ञान को भूल जाते हैं कि साईं इतना दीजिए, जामे कुटुंब समाए, मैं भी भूखा ना रहूं, साधु ना भूखा जाए। काम, क्रोध, लोभ, मद, मोह रूपी विकार के कारण ही मन डावाडोल होता है और मनुष्य को भी डावाडोल कर देता है। जब तक मन स्थिर नहीं होता, शांत नहीं होता, तब तक उस अदृश्य का दिव्य दर्शन भी नहीं होता। इस बंधन के कारण ही उसके वास्तविक स्वरूप के दर्शन नहीं हो पाते हैं। काम कामनाएं ही तो हैं जो ज्ञानी अज्ञानी दोनों के मन को दूषित कर देती है, उनके मन में हलचल पैदा कर देती है। और तेरे भक्त अज्ञानी की भांति तेरे चिंतन के स्थान पर संसार में विद्यमान पदार्थ शक्लों के चिंतन में लग जाते हैं। कामना ही तो वह कारण है जिसकी पूर्ति नहीं होने के कारण क्रोध व अन्य विकार पैदा होते हैं। लोभ, मद, मोह ही तो वह विकार है जिसके कारण मन संसार के पदार्थ शक्लों की चाह में उलझा रहता है।
मद अहंकार ही तो वह विकार है, जिसके कारण यह मन मलिन हो जाता है और इस संसार के आकर्षण में फंसने का सबसे बड़ा कारण बनता है। मोह आसक्ति ही तो वह विकार है, जिसने भक्तों को तेरे दर्शन से वंचित कर रखा है। यह सभी विकार तेरे भक्तों को तुझसे दूर करते हैं माँ। है माँ, तू विकार रहित है, निर्विकार है। जब तक तेरे भक्त निर्विकारी नहीं बन जाते, तब तक तेरे वास्तविक स्वरूप का दर्शन भी नहीं पा सकते हैं। पूर्व जन्मों के संस्कार के कारण ही तेरे भक्त इस संसार रूपी भवसागर में पड़े हुए हैं। पूर्व जन्मों के संस्कारों के कारण मोहमाया, राग द्वेष रूपी जालों से तेरे भक्त जकड़े हुए हैं। अर्थात जितने भी समस्त विषय विकार है, पापकर्म है, इनके कारण ही संसार के बंधन में बंधे हुए हैं और इसी कारण तेरे भक्तों को तेरा साक्षात्कार नहीं हो पा रहा है। कहने का तात्पर्य है कि मनुष्य स्वयं ही इनमें जकड़ा हुआ है और उसे स्वयं ही इन्हें छोड़ने का अभ्यास करना होगा। इन बंधनों से मुक्त होने पर ही उस सर्वव्यापक आनंद स्वरूपा ज्योतिस्वरूपा जगत की माता का साक्षात्कार हो सकता है। है जगत की माँ, जिस जिसने भी ज्ञान का अर्जन किया है, उनमें से कुछ भक्त सच्चे मन से तुम्हारे प्रति समर्पित होने का प्रयास कर रहे हैं। कुछ का समर्पण केवल शारीरिक है और जहां केवल शारीरिक समर्पण है वहां केवल दिखावा है, वह भी अल्प समय का है। कुछ का समर्पण मानसिक है। यदि मन झुक जाता है तो शरीर तन भी स्वतः ही झुक जाता है। ना मुझ में बल है, ना मुझ में विद्या, ना मुझ में भक्ति, ना मुझ में शक्ति, ना मुझ में बल है, यानी कि शारीरिक बल तो है, लेकिन मानसिक बल का अभाव है। और धर्म के युद्ध क्षेत्र में तो हमें चारों ओर से आसुरी वृत्तियों ने घेर रखा है और वे आसुरी वृत्तियां बार बार देवत्व को, ज्ञान विद्या को परास्त करती रहती हैं। यानी के विषय विकार रूपी आसुरी वृत्तियों से बार बार परास्त होने के कारण ही कहा है कि हम निर्बल हैं माँ, ना मुझ में विद्या, यानी के ज्ञान के विरुद्ध कर्म करना ही विद्याहीन होना है। यानी के विषय विकार रूपी आसुरी वृत्तियां जब हमारे मन पर हावी होती है तो हम ज्ञान भी भूल जाते हैं और ज्ञानी होते हुए भी अज्ञानियों वाले कर्म करते हैं। अतः हमें ऐसा कर दो कि हम तुझे और तेरे ज्ञान को कभी नहीं भूले माँ। हमें बल दो कि हम इन विषय विकार रूपी आसुरी वृत्तियों को हमारे मन से सदा सदा के लिए समाप्त कर सकें। लगातार। पाँच।